गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? हमेशा की तरह सुबह के बज रहे होंगे सात और मैं दूंगा आपको हिंदी grammar का प्रैक्टिस सेट। ठीक है, तो इसमें आपको कुछ tricks होंगी, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होंगे, कुछ थोड़ा सा डीपली एक्सप्लेनेशन होगा। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, टाइम वेस्ट नहीं होगा आपका बिल्कुल भी। इसमें से बताना है दंत वर्ण कौन सा है। दंत से याद आना चाहिए तावर्ग। तावर्ग के सारे क्या होते हैं? दंत। तावर्ग के साथ और क्या जोड़ दो? ल और श, ये सारे क्या होते हैं? दंत होते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? ये। ठीक है, या वर्ग कहाँ से बोला जाता है? तालु से। चा वर्ग ये भी तालु से। ऊ, ऊ करके देखो, होठ से करके देखो, अरे करो ना, बन रहा है ना, ऊ ऊ करो ना, अरे नहीं करे, अरे करो करो करो, अच्छा बना ऊ <laughs> अच्छा हो गया, ये ओठ से बनता है। ठीक है, बन रहा है ना, मतलब आपके होठ ना हो ना तो फिर ये ऊ नहीं बोला जाएगा आपसे, आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट, इसमें से कौन सा अल्प प्राण है? देखो अल्प प्राण कौन से होते हैं? पहला, तीसरा, पांचवा। किसी भी वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवा प्लस सारे स्वर इस किस में आते हैं? आपके आते हैं अल्प प्राण में। ठीक है, याद रखना। तो कौन सा हो जाएगा? खा तो कौन सा होता है? महाप्राण होता है। त थ ये भी महाप्राण होता है, प फ ये भी महाप्राण, मगर जो चा होता है आपका ये अल्प प्राण होता है। नेक्स्ट, इसमें से कौन सी तालव्य ध्वनियाँ है? देखो ये कहाँ से बोली जाती हैं? कंठ तालु, यही तो बोली जाती है तालु से। ये कहाँ से बोली जाती है? ओष्ठ से बोली जाती है। ये कहाँ से बोली जाती है? दंत से बोली जाती है। ये कहाँ से बोली जाती है? मूर्धन्य से बोली जाती है। ठीक है, कहाँ से बोली जाती है? मूर्धन्य से। ठीक है, याद रखना, आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट, इसमें से कौन सी अंतस्थ नहीं है? अंतस्थ क्या होते हैं? य, र, ल, व। अब ये जो है ना, ये पेट चीरा वाला बाई, ये नहीं है। ये किसका है? प, फ, ब, भ, म, ये तो इस वर्ग का आता है। ठीक है, तो ये या र ला व चार होते हैं। और या और वा क्या होते हैं? अर्धस्वर। इसीलिए तो इनसे पहले जब आता है ना कोई आधा स्वर तो यण संधि हो जाती है। रा क्या होता है? लुंठित या प्रकंपित, और ला होता है पार्श्विक। ठीक है, याद रखना इतना। आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट, ओ औ, ओ औ किस प्रकार के वर्ण है? तो देखो ओ और औ कौन से हैं? ये हैं कौन से? कंठ और ओष्ठ। और दंतोष्ठ पूछ ले तो व। अब बोल देता है कंठ तालु, कंठ तालव्य पूछ लेता है, तो वो होते हैं ए आई। ये भी याद रखना, आंसर हो जाएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। अब देखो अनुनासिक पूछ रहा है, जो पंचमाक्षर होते हैं ना, पंचमाक्षर वो अनुनासिक होते हैं। पंचमाक्षर कौन कौन से होते हैं? एक तो ये, एक ये, और ट ठ ड ड ण, च छ ज झ य, च छ ज झ य, और प फ ब म, त थ द ध न, ये सारे होते हैं पंचमाक्षर आपके। तो ये अनुनासिक कहाँ से बोले जाते हैं? नाक और मुंह दोनों से। कैसे बनता है? इस तरीके से जो बनता है ना चंद्रबिंदु, जैसे आप दांत लिख के देखो। ठीक है, याद रखना। ठीक है, नेक्स्ट, छह ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? तो संयुक्त वर्ण है। संयुक्त वर्ण कितने? चार। कौन कौन से? छ, त्र, ज्ञ, श्र। छा किस किस से बनता है? क्र प्लस शा से, त्र त्र प्लस र से, ज्ञ, ज प्लस इससे, श्र, श प्लस र से। ठीक है, याद रखना। घोष कौन से होते हैं बताओ? अगर आपसे पूछ ले कि घोष कौन कौन से हैं, तो किसी भी वर्ग के तीसरे, चौथे, पांचवें, ये क्या होते हैं? घोष होते हैं। ठीक है, याद रखना। और घोष में और क्या आते हैं? आपके जितने भी स्वर होते हैं ना, ये आते हैं, प्लस हा आता है। ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, अच्छा देखो मूल स्वर पूछ रहा है। मूल स्वर कितने? चार। कौन कौन से? अ, ई, उ, री। ठीक है, चार हैं, याद रखना। नेक्स्ट, तद्भव पूछ रहा है इसमें, तद्भव कौन सा है? तो देखो मैंने आपको बताया ये आ जाए कभी भी, खा आ जाए कभी भी आपका, ठीक है, या ये उत्क्षिप्त वर्ण आ जाए, ठीक है। और इतना तो आप देख लोगे, बस इतना ही देख लोगे ना, मैक्सिमम तो इससे निकले आता है, या इससे या इससे निकले आएगा, ठीक है। और ये वाला बा ज़्यादातर तद्भव में आता है, तो देखो यहाँ गुस्सा ही दिख रहा है ना, तो यही हो जाएगा, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? डी। नेक्स्ट, अब देखो इसमें तत्सम तद्भव का कौन सा विकल्प गलत पूछ रहा है? तो देखो चैत का चैत्र होता है, छत्र का छाता होता है, चित्र का चीता होता है। अब देखो चर्मकार को यहाँ लिखो चमार, ये इसने आगे पीछे लिख दिए। ये क्या है आपका? ये है आपका तद्भव, और ये क्या है? तत्सम, ठीक है। मगर ये तीनों कौन से हैं? ये तीनों, ये तीनों हैं आपके क्या? तत्सम, और ये तीनों क्या है? तद्भव। तो इसने आगे पीछे लिख दिया है ना, ये भी है तो चर्मकार का चमार होता है, मगर पहले चर्मकार आएगा फिर चमार आएगा, आंसर हो जाएगा ये। नेक्स्ट, फल का पर्यायवाची नहीं है, लाभ तो होता है, प्रभाव होता है, ठीक है। पहुप, पुष्प, सुमन और प्रसून, ये तो इसके पर्यायवाची होते हैं, ये तो फूल के पर्यायवाची दे रखे हैं, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका? बी। नेक्स्ट, पसंद का पर्यायवाची कौन सा है? देखो नृप, भूप और महिपाल, ये किसके हैं? ये तो राजा के होते हैं। मैंने जो इंटरव्यू दिया था ना उस पर भी बताए थे ये। और कौन से होते हैं? नरेंद्र, नरेंद्र मोदी जी है ना, उसे याद कर लेना, वो भी राजा का होता है। मदन मीत कह लो, मदन मीत, ये आपका नहीं होता, ठीक है, याद रखना। आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी। मदन मीत किसका पर्यायवाची होता है ये आप बताना। नेक्स्ट, उपसर्ग का विलोम क्या होगा? अच्छा देखो ये आता है, कहीं बहुत सारे लोग पता है क्या कर सकते हैं इसमें, प्रत्यय कर सकते हैं, मगर प्रत्यय मत कर दें। उपसर्ग का विलोम होता है परसर्ग। परसर्ग को क्या कहते हैं आप? कारक चिन्ह जो होते हैं ना वो, ठीक है, याद रखना। तो आंसर क्या हो जाएगा? सी, ठीक है। और कारक चिन्हों की संख्या कितनी है? आठ। किसमें? हिंदी में। संस्कृत में पूछ ले तो छः, ठीक है, और छः का ही हम यूज करते हैं तत्पुरुष समास में। नेक्स्ट, गीता सुंदर है, वाक्य में विशेष बताना है तो गीता विशेष हो जाएगी। और गीता की विशेषता क्या है? सुंदर तो विशेषण क्या हो जाएगा? ये। कौन सा विशेषण होगा? ये हो जाएगा विधेय विशेषण। तो गीता क्या हो जाएगी? विशेषण, ठीक है। नेक्स्ट, स्वस्थ बच्चे खेल रहे हैं, वाक्य में विशेषण बताना है कि कौन सा है। तो स्वस्थ बच्चे, कैसे बच्चे? स्वस्थ बच्चे। आंसर क्या हो जाएगा? गुणवाचक। विशेषण कितने प्रकार का होता है? चार प्रकार का, संख्या, गुण, परिमाण, सार्वनामिक, ठीक है। नेक्स्ट, सारे आम सड़ गए, वाक्य में कौन सा विशेषण है? सारे आम सड़ गए, आम गिन तो सकते हो तो ठीक है, तो परिमाण तो होगा नहीं, ठीक है, परिमाण हटा दो, सार्वनामिक है नहीं है, तो अनिश्चित संख्या है, सारे आम मतलब अनिश्चित संख्या है, कितने आम थे पता नहीं। हाँ तो मैंने इसका आपको आंसर बता दिया, क्या होगा? सारे आम सड़ गए, संख्या तो होगी मगर अनिश्चित है, सारे कह रहा है ना। नेक्स्ट, कौन छात्र मेरा काम करेगा? तो देखो छात्र से पहले कौन आ रहा है ना, तो क्या हो जाएगा? ये कौन क्या है? सर्वनाम, संज्ञा से पहले आ रहा है तो सर्वनाम विशेषण, ठीक है। नेक्स्ट, अब इसमें बताना है कि शुद्ध वाक्य कौन सा है। तो गुरु आ रहे हैं या गुरु जी आ रहे हैं? तो गुरु जी आ रहे हैं, ठीक है। अब ये ऊपर वाले में ना क्या अंतर है, ये बड़ा ऊ रू है, जबकि इसमें छोटा रू आता है गुरु जी में, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, अब इसमें बताना है कौन सा शुद्ध है। तो देखो अधिकांश के साथ कभी भी भाग नहीं आता, अधिकांश गवा दिया, ये हमेशा सही हो, अधिकांश के साथ कभी भाग मत जोड़ देना, अधिकांश का मतलब ही होता है भाग। नेक्स्ट, जीवन देने वाली दवा को कहते हैं प्राणदा। क्या होती है? प्राणदा। जो सामने ना हो, आंखों के सामने ना हो तो वो होता है परोक्ष, इसका विलोम क्या बन जाएगा? प्रत्यक्ष। नेक्स्ट, चषक। चषक क्या होता है? मदिरा पीने का प्याला, बहुत पहले बताया था एक बार आपको, ठीक है। नेक्स्ट, मंथर। देखो मंथर होता है बहुत ही धीमी गति से काम करने वाला। अब देखो मंथर मैंने बताया ना बहुत बार, जैसे ऐसे बताया आपको, सुत पुत्र होता है, सुता पुत्री होती है, तो ऐसे ही मंथर आदमी के लिए कहते हैं, औरत के लिए मंथरा। और मंथरा ही किसमें थी? वो रामायण में। तो इस तरीके से भी आप याद कर सकते हो। जिसके पास कुछ भी ना हो, अकिंचन, मतलब किंचित मात्र भी कुछ ना हो। और अनेक योगों से चला आने वाला सनातन धर्म, या सनातन धर्म नहीं जोड़ना, सनातन बस, ठीक है। उचित अनुचित का विवेक कौन रखता है? विवेक मत देख रहे हो, इसमें तो खुद से ही निकल गया मुंह से। उचित अनुचित का जो ज्ञान रखता है ना उसे विवेक कहते हैं। नेक्स्ट, अब देखिए ये दो क्वेश्चन डाल दिए मैंने करंट अफेयर के। राष्ट्रीय महिला दिवस बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, क्यों पूछा जाता है? पहली बात तो तेरह फरवरी, अब ये फरवरी चल रही है, जितने भी एग्जाम आएंगे उन्हें पूछा जाएगा। ये पूछा जाएगा, ये डायरेक्टली इसे नहीं पूछेगा, वो पता है क्या पूछ लेगा आपसे कि राष्ट्रीय महिला दिवस किसके मतलब उपलक्ष्य मनाया जाता है? सरोजनी नायडू।
इनकी वजह से मनाया जाता है। दूसरा क्वेश्चन पता है क्या पूछता है? ये क्या थी? ये पहली महिला गवर्नर थी, ठीक है। दो क्वेश्चन बता दिए। तीसरा क्वेश्चन, सरोजिनी नायडू को किस नाम से जाना जाता है? Nightingale of India, nightingale of India. देखो राष्ट्रीय महिला दिवस है, मगर वो पूछ अंतर्राष्ट्रीय लेगा तो आठ मार्च, आठ मार्च को क्या है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। तो ये चार पांच क्वेश्चन बनते हैं इस फैक्ट से रिलेटेड, तो याद रख लेना। नेक्स्ट देखो, कभी भी कोई भी चीज़ अगर प्रधानमंत्री मोदी जी कर देना तो वो इंपॉर्टेंट होती है। अगर आजकल क्या है, एनवायरनमेंट के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान है, तो वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट, अच्छा बताता हूँ सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब होता है, देखो जैसे हमें पेड़ काटने और हमें एनवायरनमेंट को भी बचाना है, तो हम कुछ ऐसा करें कि पेड़ को भी काटें और प्रकृति को भी नुकसान ना हो, कम काटें या वहाँ से काटें जहाँ बहुत ज़्यादा है, जिससे कि बहुत ज़्यादा एकदम से फ़र्क ना पड़े। सस्टेनेबल मतलब डेवलपमेंट का मतलब होता है अभी की ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए ये और आगे का, ऐसे समझो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब है जो आगे भविष्य में आने वाली ज़रूरत है ना, या भविष्य की पीढ़ी की ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए अपना विकास करना। ऐसा नहीं कि सब कुछ सारा विकास अपना ही कर लो और सारे पेड़ों को काट के बर्बाद कर दो, ठीक है। तो ये किसने किया इसका उद्घाटन? इसका उद्घाटन किया है मोदी जी ने, ठीक है। इतने ही क्वेश्चन थे, तो बाकी अपना अपनों का ध्यान रखना, वीडियो शेयर कर देना अच्छी लगी हो तो। इसी के साथ कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। जय हिंद, जय भारत।